ओम जै श्री हरी विश्णू दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको सुनाने वाली हूँ सत्यनारायन व्रत की कथा एक समय की बात है नैमिशा रने दिर्थ में शौनकादी 88,000 रिशियों ने श्री सूती जी से पूछा हे प्रभु इस कल्यूग में वेद विद्यारहित मनुश्यों को प्रभु भक्ति किस प्रकार मिल सकती है तथा उनका उद्धार कैसे हुगा हे मुनिश्रेष्ट कोई ऐसा तप बताईए जिससे थोड़े समय में ही पुन्य मिले और मनोवांचित फल भी मिल जाए इस प्रकार की कथा सुनने की हम इच्छा रखते हैं सर्व सास्त्रों के ग्याता स्री सूत जी बोले हे वैश्नों में पूछे आप सभी ने प्राणियों के हित की बात पूछी है इसलिए मैं एक ऐसे स्रेष्ट व्रत को आप लोगों को बताऊंगा जिसे नारत जी ने लक् में घूंगते हुए मृत्यू लोक में आप पहुंचे यहां उन्होंने अनेक योनियों में जन में प्राया सभी मनुष्यों को अपने कर्मों द्वारा अनेकों दुखों से पीडित देखा उनका दुख देखकर नारत जी सोचने लगे कि कैसा यत्न किया जाए जिसके करने से निश्चित रूप से मानुव के दुखों का अंत हो जाए इसी विचार पर मनन करते हुए वह विष्णू लोक में गए और वहां पर वह देवों के इश्ट नारायन की स्तूती करने लगे जिनके हाथों में शंक चक्र गदा और पद्म थे और गले में वर्माला पहने स्तूती करते हुए नारत जी बोले हे भगवान आप अत्यंत शक्ती से संपन्य है मन तथा वाणी भी आपको नहीं पा सकती है निर्बुण स्वरूप स्रिष्टी के कारण भगतों के दुख को दूर करने वाले हैं आपको मेरा नमस्कार है नारत जी की स्तूती सुनकर भग योनियों में जन्मे मनुष्य अपने कर्मों के द्वारा अनiekों दुखों से दुखी हो रहे हैं हे नात आप मुझ पर अगर दया रखते हैं तो बताईये कि वो मनुष्य थोड़ी प्रयास से हीinkyसे चुटकारा पाशकते हैं भगवान श्री हरी बोले, हे नारद, मनुष्यों की भलाई के लिए तुमने बहुत अच्छी बात पूची है, जिसके करने से मनुष्य मुह से चूट जाता है, वह बात मैं तुमसे कहता हूँ, उसे सुनो, स्वर्ग लोग और मृत्यू लोग दोनों में एक दुरलब उत्तम व्रत है, जो पुन्य देने वाला है, आज प्रेम वस होकर मैं उसे तुमसे कहता हूँ, तुम ध्यान पूर्वक सुनो, श्री सत्यनारण भगवान का यह व्रत अच्छी तरह विधान पूर्वक करके, मनुष्य तुरंत ही यहां सुख भोग कर, मरने पर मोक्ष को प्राप् नारद की बात सुनकर श्री हरी बोले, दुख और शोप को दूर करने वाला, यह सभी स्थानों पर विजय दिलाने वाला है, मानों को भगती और श्रद्धा के साथ, शाम को श्री सत्यनारण की पूजा, धर्म परायन होकर, ब्राम्भणों और बंधों के साथ करनी चाहिए भक्ती भाव से ही नैवेद्य केले का फल, घी, दूद और गेहुं का आटा सवाया ले, गेहुं के स्थान पर साथी का आटा, शक्कर तथा गुड लेकर और सभी भक्षन योग्य पदार्थों को मिलाकर भगवान का भोग लगाए, ब्राम्भणों सहित बंधू बांधों क को भी भोजन कराएं, इसके बाद स्वयम भोजन करें, भजन कीर्थन के साथ भगवान की भक्ती में लीन हो जाएं, इस तरह से सत्यनाराण भगवान का यह व्रत करने पर मनुष्य की सारी इच्छाएं निश्चित रूप से पूरी होती हैं, इस कली काल में आर्थात नित्यू लोक में मोक्ष का यही एक सरल उपाय बताया गया है। भगवान श्री हरिविष्णु ने कहा यह सत्यनारायन वरत्य सभी प्रकार के दुखों जैसे शारिरिक दुख, मानसिक दुख, शोक आधी का समन करने वाला है और धन धान्य की वृध्धी करता है, सभाग्य अखंड करता है और संतान प्राप्ती के लिए किया जाता है। कल युग में यह सबसे छोटा सा उपाय है। इस प्रकार स्री सत्यनारायन भगवान की कथा का प्रथम अध्याय समाप्त हुआ। प्रती दिन प्रित्यव पर भटकता रहता था। ब्राम्वनों से प्रेम करने वाले भगवान ने उस दुखी ब्राम्वन को देखकर व्रिध प्राम्वन का रूप धारण करके उस द्विज से आधर पूर्वक पूछा। जानते हों तो क्रिपा पुर्वक बतलाईए व्रिद्य ब्राम्हण बोला हे ब्राम्हण देव सत्तनाराण भगवान विष्णु अभिष्ठ फल को देने वाले हैं हे विप्र तुम उनका उत्तम व्रत करो जिसे करने से मनुष्य सभी दुखों से मुक्त हो जाता है व्रत के विधान को भी ब्राम्हण से यतन पुर्वक कहकर व्रिद्य ब्राम्हण रूपधारी भगवान विष्णु वही पर अंतरध्यान हो गये व्रिद्य ब्राम्हण ने जैसा कहा है उस व्रत को अच्छी प्रकार से वैसे ही करूँगा यह सोचते हुए उस ब्राम्हण को रात सत्यनारायन का व्रत किया इस व्रत के प्रभाव से वहस्रेष्ट ब्रामः सभी दुखों से मुक्त होकर समस्त संपत्यों से संपन्न हो गया उस दिन से लेकर प्रत्यक महीने उसने यह व्रत किया इस प्रकार सत्यनारायन भगवान के इस व्रत को करके वहस्त समस्त पापों से मुक्त हो गया और उसने दोड़लब मोक्षपद को राप्त किया हे विप्र प्रिथ्वी पर जब भी कोई मनुष्य स्री सत्य नारायन का व्रत करेगा उसी समय उसके समस्त दुख नश्ठ हो जाएंगे हे ब्राम्हणों इस प्रकार भगवान नारायन ने महात्मा नारत जी से हो रही है श्री सूत जी बोले हे मुनियों प्रिथ्वी पर जिसने यह व्रत किया उसे आप लोग सुने एक बार वहद्विज श्रेष्ट अपने धन संपत्ति के अनुचार बंधु बांधमों तथा परिवार जनों के साथ व्रत करने के लिए उद्यत हुआ इसी बीच में एक लकड़ारा वहां आया और लकड़ी बाहर रखकर उस ब्रामभण के घर गया प्यास से व्याकूल वह लकड़ारा उस ब्रामभण को व्रत करता हुआ देखकर प्रणाम करके उससे बोला हे प्रभो आप यह क्या कर रहे हैं इसके करने से किस फलकी प्राप्ती होती है वि विप्रे ने कहा यह सत्यनारायण का व्रत है जो सभी मनोरुथों को प्रदान करने वाला है उसी के प्रभाव से मुझे यह सब महान धन धन्धान्य आदी प्राप्त हुआ है जल पीकर तथा प्रसाद ग्रहेंड करके वह लकड हारा नगर चला गया सत्यनारायण देव के लिए मन से ऐसा सोचने लगा कि आज लकडी बेशने से जो भी धन प्राप्त होगा उसी धन से भगवान सत्यनारायण का स्रेष्ट व्रत करूंगा इस प्रकार मन में चिंतन करता हुआ लकडी को मस्तक पर रखकर वह उस सुन्दर नगर में गया जहां ध भर आया तत्पस्चात उसने अपने बंधु बांधमों को बुला कर विधिविधान से भगवान श्री सत्यनारायण का व्रत किया और इस व्रत के प्रभाव से वह पुत्र और धन आदी से संपन्न हो गया और इस लोक में अनेकों सुखों का भोग करके अंत में सत्यपूर अर्थात वेकुंट लोग चला गया इस प्रकार भगवान सत्यनारायण की कथा का दूसरा अध्याय समाप्त हुआ तो प्रेम से बोलिए स्री सत्यनारायण व्रत की कथा का तीसरा अध्याय श्री सूत जी बोले हेश रेश्ट मुनियों, अब मैं पुने आगे की कता कहूंगा, आप लोग ध्यान पूर्वक सुनिये प्राचेन काल में उलका मुख नाम का एक राजा रहता था वह जितेंद्रिय, सत्यवादी तथा अत्यंत बुधिमान था वह विद्वान राजा प्रती दिन देवाले जाता और ब्रामनों को धन दे कर संतुष्ट करता था कमल के समान मुख वाली उसकी धर्म पतनी शीला, विनय एवं सौंदर्य आदि गुणों से संपन्य तथा पती परायना थी राजा एक दिन अपनी धर्म पतनी के साथ भद्रशीला नदी के तट पर स्रिसत्त नरायन का व्रत कर रहा था उसी समय व्यापार के लिए अनेक प्रकार की पुषकल धनरासी से संपन्य एक साधु नाम का बनिया वहा आया भद्रसीला नदी के तट पर नाव को स्थापित करके और राजा के समीप गया और राजा को उस वरत में दिक्षद देख कर विनय पुर्वक पूछने लगा साधु ने कहा हे राजन आप भक्ति युक्त चित्त से यह क्या कर रहे हैं कृपिया यह सब मुझे भी बताईए मैं इसे सुनना चाहता हूँ राजा बोले हे साधु पुत्र आदी की प्राप्ति की कामना से अपने बंधु बाधों के साथ मैं अतुल तेज संपन्य भगवान विश्नु का व्रत और पूजन कर रहा हूँ राजा की बाध सुनकर साधु ने आदर पुर्वक कहा हे राजन इस विश्य में आप मुझे सब कुछ विश्तार से बतलाईए आपके कतना नुसार मैं यह व्रत और पूजन अवश्य करूँगा मुझे भी कोई संतान नहीं है इससे अवश्य ही संतान प्राप्त होगी ऐसा विचार कर वह व्यापार से निवरित होकर आनंद पुर्वक अपने घर आया उसने अपनी भार्या से संतती प्रदान करने वाले इस सत्य व्रत को विस्तार पुर्वक बताया तथा जब मुझे संतान प्राप्थ होगी तब मैं इस वरत को अवश्य करूंगा इस प्रकार उस साधू ने अपनी भार्या लीलावती से कहा एक दिन उसकी लीलावती नाम की सती साध्वी भार्या पती के साथ आनंद चित्त से रितु कालिन धर्माचरण में प्रवित हुई और भगवान स्री सत्यनारयन की गृपा से उसकी वह भार्या गर्भिनी हुई दस्वे महीने में उससे कन्या रतने की प्राप्ती हुई और श संकल्पित श्री सत्यनारायल के व्रत को क्यों नहीं कर रहे हैं साधु बोला हे प्रिये इसके विवाह के समय में यह व्रत करूंगा इस प्रकार अपनी पत्नी को भली भाती आस्वस्त करके वह व्यापार करने के लिए नगर की उर्चल गया इधर कन्या कलावती अपने पिता की खोज करो ऐसा दूद से कहकर शीक रही उसे भेज दिया उसकी आग्या प्राप्त करके दूद कांचन नामक नगर में गया और वहां से एक वणिक का पुत्र लेकर आया उस साधु ने उस वणिक के पुत्र को सुन्दर और गुणों से संपन देखकर अपनी जाती के सार विवाह के समय में व्रत ना करने के कारण भगवान उस पर रुष्ट हो गये कुछ समय के पस्चाथ अपने व्यापार कर्म में कुशल वह साधु बनिया काल की प्रेरणा से अपने दामाद के साथ व्यापार के लिए समुद्र के समी पिस्तित रत्नसार पूर नामक सु प्रतिज्य देखकर इसे दारोण कठिन और महान दुख प्राप्थ होगा यह श्राप दे दिया एक दिन एक चोल राजा चंद्र केतु के धन को चुरा कर वहीं आया जहां दोनों वणिक स्थित थे वह अपने पीछे दोडते हुए दूतों को देखकर भैभीत चित से धन वहीं छोड़कर शीग्रही चिप गया इसके बाद राजा के दूत वहां आ गये जहां वह साधु वणिक था और वहां राजा के धन को देखकर वे दूत उन दोनों वणिक पुत्रों को बांध कर ले आये और हर्स पुर्वक दोडते हुए राजा से बोले हे प्रभो हम दो उन दोनों की कोई बात नहीं सुनी और राजा चंद्र केतु ने उन दोनों का धन भी ले लिया भगवान के श्राब से वणिक के घर में उसकी भार्या भी अत्यंत दुखित हो गई और उनके घर में जो सारा का सारा धन था वह चोर चुरा ले गया लीलावती शारिडिक सत्तनारैन के व्रत और पूजन को देखा वहां बैट कर उसने खथा सुनी और वर्दान मांगा इसके बाद प्रसाद ग्रहन करके वह कुछ रात होने पर घर गई माता ने कलावती कन्या से प्रेम पूर्वक पूछा हे पुत्री राप्री में तु कहा रुप गई थी तुम सत्तनारैन का व्रत किया तथा इस त्रकार प्रातना की हे भगवन आप हमारे पती एवं जामाता के अपराद को छमा करें वे दोनों अपने घर शीक्र ही आ जाएं इस व्रत से भगवान सत्तनारैन पुनह संतुष्ट हो गए तथा उन्हों ने निरिपस्रेष्ट चंद्रक पुत्र सहित तुम्हारा सर्वनाज कर दूगा राजा से स्वपन में ऐसा कहकर भगवान सत्तनारैन अंतरध्यान हो गये इसके बाद प्रातहकाल राजा ने अपने सभासदों के साथ सभा में बैठकर अपना स्वपन सुनाया और कहा दोनों वडिक पुत्रों को शीग्रही गये हैं इसके बाद दोनों महाराज निरिपस्रेष्ट चंद्रकेतु को प्रणाम करके अपने पुर्वरितांत का स्मरण करते हुए भै विवल हो गये और कुछ पोल न सके राजा ने वणिक पुत्रों को देखकर आदर पुर्वक कहा आप लोगों को प्रारब्दवस यह महान दुख प्राब्द हुआ है इस समय अब कोई भै नहीं है राजा ने वस्त्र अलंकार देकर उन दोनों वणिक पुत्रों को संतुष्ट किया तता सामने मुलाकर वाणी द्वारा अत्यधिक आनंदित किया और पहले जो धन लिया था उसे दुगना करके दिया उसके बा मंगला चरणर करके और ब्रांबनों को धन देकर अपने नगर के लिए चल पड़ा साधू के कुछ दूर जाने पर भगवान सत्यनारान ने उसकी सत्यता की परिक्षा लेने की जिग्यासा से पूछा साधो तुमहारी नाउमें क्या भरा है तप धन के मद में चूर होकर दो पूछ रहे हो क्या कुछ मुद्रा लेने की इच्छा है हमारी नाव में तो लता और पत्ते आधी भरे हैं ऐसी निश्ठुर वाणी सुनकर सत्तनारायन वेशधारी स्री दंडी बोले तुम्हारी बात सच हो जाए ऐसा कहकर दंडी सन्यासी का रूप धारन किये हुए भगवा कुछ दूर जाकर समुद्र के समीप बैठ गए दंडी के चले जाने पर नित्यक्रिया से निवित होकर उत्री हुई अर्थात जल में उपर की और उठी हुई नौका को देखकर साधु अत्यंत आश्चरे में पढ़ गया और नाव में लता और पत्ते आधी देखकर अत्ह उन्हीं की शरण में चले वहीं जाकर मन की इच्छा पुर्ण होगी दामाद की बात सुनकर साधु बनिया उनके पास गया और वहां दंडी को देखकर उसने भक्ती पुर्वक उन्हें प्रणाम किया तथा आधर पुर्वक कहने लगा आपके सम्मुख मैंने जो पुजा से उदासीन होने के कारण तथा मेरी आज्या से ही तुम्हें बारम बार दुख प्राप्थ हुआ है भगवान की ऐसी वाणी सुनकर वह स्तुती करने लगा साधु ने कहा हे प्रभो आश्चरे की बात है कि आपकी माया से मोहित होने के कारण ब्रह्मा अधिदेवत भी आपके गुणों और रूपों को यथावत रूप से नहीं जान पाते फिर मैं मुर्क आपकी माया से मोहित होने के कारण कैसे जान सकता हूं आप प्रसंद हुए मैं आपकी शरण में आया हूं मेरा जो नौका में स्थित पूरा धन था उसकी आप रक्षा कीजिए उस ब की क्रिपा से हमारा मनोरत सफल हो गया ऐसा क्याकर स्वजनों के साथ उसने भगवान की विधिवत पूजा की भगवान श्री सत्यनाराण की क्रिपा से वह आनंद से परिपुर्ण हो गया और नाव को प्रेतन पुरुवक संभाल कर उसने अपने देश के लिए प्रिस्थान उसके बाद उस दूत ने नगर में जाकर साधू की भार्या को हाथ चोड़ कर प्रणाम किया तथा उसकी अभिष्ट बात कही सेट जी अपने दामाद तथा बंधु वर्गों के साथ बहुत सारे धन्धाने से संपन्न होकर नगर के निकट पधार गए हैं दूत के मुख से यह बात सुनकर वह अति आनंदित हो गई और उस साध्वी ने श्री सत्यनारायन की पूजा करके अपनी पुत्री से कहा मैं साधू के दर्शन के लिए जा रही हूँ तुम शीग्र आओ माता के ऐसा वचन सुनकर व्रत को समाप्त करके प्रसाद का परिद्याग करके वह कलावती भी अपने पती का दर्शन करने के लिए चल पड़ी इसे भगवान सत्यनारायन रुष्ट हो गए और उन्होंने उसके पती को तथा नौका को धन के साथ हरण करके जल में डुबो दिया इसके बाद कलावती कन्या अपने पती को ना देखकर महान शोक से रुदन करती हुई पृथिव पर गिर पड़ी नाव का अदर्शन तथा कन्या को अत्यन्त दुखी देखकर भैभीत मन से साधू बनिया ने सोचा यह क्या आस्चरी हो गया नाव का संचालन करने वाले भी सभी चिंतित हो गए तदनंतरवा लीलावती भी कन्या को देखकर वेवल हो गई और अत्यंत दुख से विलाप करती हुई अपने पती से इस्ट्रकार बोली अभी अभी नौका के साथ यह कैसे अलक्षित हो गया न जाने किस देवता की उपेक्षा से वह नौका हरण कर ली गई अत्वा स्री सत्यनारायन का महाद में कौन जान सकता है ऐसा कहकर वह स्वजनों के साथ विलाप करने लगी और कलावती कन्या को गोध में लेकर रोने लगी कलावती कन्या भी अपने पती के नश्ट हो जाने पर दुखी हो गई और पती की पादुका लेकर उनका अनुगमन करने के लिए उसने मन में निश्चे किया कन्या के इस प्रकार के आचरन को देखकर भारिया सहित वह धर्मग्य साधु बनिया अत्यंत सोक संतप्त हो गया और सोचने लगा या तो भगवान सत्यनाराण नहीं अपरण किया है अत्वा हम सभी भगवान सत्यदेव की माया से मोहित हो गए हैं अपनी धन शक्ती के अनुसार मैं श्री भगवान सत्यनाराण की पूजा करूंगा सभी को बुला कर इस प्रकार कहकर उसने अपने मन में इक्षा प्रकट की और बारंबार भगवान सत्यदेव को दंडवत प्रणाम किया इससे दीनों के परिपालक भगवान सत्यदेव प्रस तो हे साधु बनिया, तुम्हारी पुत्री पती को प्राप्त करेगी, इसमें कोई संसे नहीं है। कन्या कलावती भी आकाश मंडल से ऐसी वाणी सुनकर शीग्रही घर गई, उसने प्रसाद ग्रहन किया, पुने आकर स्वजनों तथा अपने पती को देखा। तब कलावती कन्या ने अपने पिता से कहा, अब तो घर चलें, विलंब क्यों कर रहे हैं। पाच्वा अथ्याय पुजन के बाद सभी गोपगण भगवान का प्रसाद राजा के समीब रखकर वहां से लोट आए। और इच्छा नुसार उन सभी ने भगवान का प्रसाद ग्रहण किया। इधर राजा को प्रसाद का परिद्याक करने से बहुत दुख प्राप्त हुआ। उसका संपुर्ण धन, धान्य एवं सभी सौ पुत्र नश्ट हो गए। राजा ने मन में यह निश्चय किया कि अवश्य ही भगवान सत्यनारायन ने हमारा नाश्ट किया है। इसलिए मुझे वहाँ जाना चाहिए, वहाँ स्री सत्यनारायन भगवान का पूजन हो रहा था। ऐसा मन में निश्चय करके वह राजा गोप गड़ों के समीप गया। और उसने गोप गड़ों के साथ भकती श्रद्धा से युक्त होकर वितिविधान पुरवक भगवान स सत्यदेव की क्रिपा से वहपुना धन और पुत्रों से संपन्न हो गया। तथा इस लोग में सभी सुखों का भोग करके अंत में सत्यपूर वैकुंठ लोग को प्राप्त हुआ। स्री सूती जी कहते हैं जो व्यक्ति इस परम दुरलब स्री सत्यनाराण वरत को करता है और पुन्यमई तथा फल प्रदाइनी भगवान की कथा को भक्ति युक्त होकर सुनता है। उसे भगवान सत्यनारायन की क्रिपा से धन धान्य आदी की प्राप्ती होती है। दरिद्र भी धनवान हो जाता है। बंधन में पड़ा हुआ, बंधनों से मुक्त हो जाता है। दरा हुआ व्यक्ति भय मुक्त हो जाता है यह सत्य भाथ है इसमें कोई संजय नहीं है। इस लोक में यह सभी ऐक्षित फलों का भोग करके आंत में सत्यपूर व्यकुण्थ लोक को प्राप्त करता है। हे ब्रामणों, इस प्रकार मैंने आप लोगों से भगवान सत्य नारायन के व्रत को कहा, जिसे करके मनुसी सभी दुखों से मुक्त हो जाता है, कली युग में तो भगवान सत्य देव की पूजा विशेश फल प्रदान करने वाली है, हे मुनिश्वरों, पुर्वलोक में जि ह्श्वलों, जुछ दामा नामक ब्रामण हुए. और इस जन्म में भगवान कृष्ण का ध्यान करके उन्होंने मुक्ष को प्राप्त क्या. लकड़हारा भेल घूहो का राजा हुआ, और अगले जन्म में उसने भगवान श्री राम की सेवा करके मुक्ष को प्राप्त किय महाराज उलका मुख दूसरे जन्मे में राजा दशरत हुए जिन्होंने श्री रंगनाथ जी की पूजा करके अंत में वैकुंठ लोग को प्राप्त किया इसी प्रकार धार्मिक और सत्यवरती साधु पिछले जन्मे के सत्यवरत के प्रभाव से दूसरे जन्मे में मोर्धवज नामक राजा हुआ उसने आरे से चीर कर अपने पुत्र की आधी दे भगवान विश्नु को अर्पित करके मोक्ष को प्राप्त किया महाराजा तुंग ध्वज जन्मांतर में स्वायंभू मनु हुए और भगवत संबंधिन संपुर्ण कारियों का अनुष्ठान करके व्यकूंठ लोग को प्राप्त हुए जो गोप गण थे वे सब जन्म जन्मांतर में व्रज मंडल में निवास करने वाले गोप हुए और स जय ब्रेम शी भोलिये सत्या नारायन भग्वान की जै श्री लक्ष्मी नारायन कीज़े जय जय श्री कृष्छन जय श्री राधेह। और अब पूरे भक्ति भाव के साथ सच्चे मन से भगवान सत्यनाराण की आरती करते हैं भुत छवी राजे नारद करत निराजन घंटा ध्वनी बाजे ओम जय लक्ष्मी रमडा स्वामी जय लक्ष्मी रमडा प्रकट भये कली कारण द्विज को दरश दियो बूढो ब्राम हड बन कर कंचन महल कियो ओम जय लक्ष्मी रमडा स्वामी जय लक्ष्मी रमडा दुर्बल भील कठारो जिन पर क्रिपा करी चंद्र चूड एक राजा दिन की विपति हरी ओम जय लक्ष्मी रमडा स्वामी जय लक्ष्मी रमडा वैश्य मनोरत पायो श्रद्धात जदीन ही सोफल भोग्यो प्रभूजी फिरस्तूती कीन ही ओम जय लक्ष्मी रमडा स्वामी जय लक्ष्मी रमडा भाव भक्ति के कारण चिन चिन रूप धर्यो श्रद्धा धारण कीनी तिन को काज सर्यो ओम जय लक्ष्मी रमडा स्वामी जय लक्ष्मी रमडा ग्वाल बाल संग राजा वन में भक्ति करी मन वांचित फल दीन हो दीन दयाल हरी ओम जय लक्ष्मी रमडा स्वामी जय लक्ष्मी रमडा चड़त प्रसाद सवायो कदली फल मेवा धूप दीप तुलसी से राजी सत्य देवा ओम जय लक्ष्मी रमडा स्वामी जय लक्ष्मी रमडा श्री सत्य नारायण जी की आरती जो कोई नरगावे रिध्य सिध्य सुख संपती सहज रूप पावे ओम जय लक्ष्मी रमडा स्वामी जय लक्ष्मी रमडा श्री सत्य नारायण स्वामी जय पातक हरडा ओम जय लक्ष्मी रमडा प्रेम से बोलिए श्री सत्य नारायण भगवान की जय और हाँ वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए चैनल पर पहली बार आए हैं अच्छी लगी है अगर आज की वीडियो आपको तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजे मिलती मैं आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार